भाग एक। पुराने समय की बात है, किसी गाँव में एक किसान रहता था। वह बहुत ही गरीब था। उसकी थोड़ी सी जमीन थी जिसमें वह खेती करके अपना जीवन यापन करता था। एक दिन वह अपने खेत में काम कर रहा था, तभी उसके बगल के जमीन में लगे आम के पेड़ से एक इच्छाधारी नागिन निकली और किसान के पास आकर बोली, बाबा, तुम अब इस खेत में मत आना, नहीं तो तुम्हारा सर्वनाश हो जाएगा। किसान ने कहा, लेकिन मेरे पास तो यही जमीन है जिसमें अनाज उगाकर मैं अपने परिवार का भरण पोषण करता हूं। अगर मैं यहां नहीं आऊंगा तब मैं अपने परिवार को क्या खिलाऊंगा? वह नागिन किसान को एक चमचमाती हुई पत्थर देते हुए कहती है, लो, तुम इससे जो भी मांगोगे यह तुम्हें देगा। मैंने कहा, ठीक है, अब मैं कभी भी इस खेत में नहीं आऊंगा। उसने कहा, लेकिन इस बात के बारे में किसी को नहीं बताना, ना ही तो यह कि मैंने तुम्हें इस खेत में आने से रोका है और यह पत्थर मैंने दी है। किसान ने कहा, ठीक है। वह घर आया और उस पत्थर को एक जगह छिपा दिया। कुछ दिन बीत गए। अब किसान ना तो खेत पर जाता और ना उसके बारे में चर्चा ही करता। सिर्फ सभी को मना कर दिया था कि उस खेत में नहीं जाना है। कुछ दिन बाद घर में खाने के लिए कुछ नहीं रहा। तब उसकी पत्नी ने कहा कि आप अनाज क्यों नहीं उपजाए, अब मैं बच्चों को क्या खिलाऊं, घर में खाने को कुछ भी नहीं है। तब उसने वह पत्थर उसे देते हुए कहा, लो, इससे खाना मांग लो, यह तुम्हें सब कुछ देगा, लेकिन तुम यह नहीं पूछना कि यह कहां से लाए और किसने दिया, नहीं तो हमारा सर्वनाश हो जाएगा। वह यह सुनकर डर जाती है और कहती है, हम कभी इसके बारे में नहीं पूछेंगे। किसान ने कहा, अब आओ और इससे खाना मांगकर बच्चों को खिलाओ, और हाँ, आवश्यकता भर ही खाना लेना। वह अंदर जाती है और उस पत्थर को एक जगह रख देती है और विनती करती है। उसके कहते ही वहां बहुत सारे व्यंजन भोजन तैयार मिलते हैं। सब बहुत खुश हो जाते हैं और इच्छा भर भोजन करते हैं। अब रोज उन लोगों को मन मुताबिक जो इच्छा होती वे मांग लेते। इसी तरह कुछ दिन बीत जाते हैं। किसान को यह सब अच्छा नहीं लग रहा था कि बिना कुछ किए घर में बैठकर खाएं। वह निष्क्रिय हो गया था। वह मेहनत करना चाहता था। बिना मेहनत के खाना उसे पसंद नहीं था।
एक दिन वह पुनः अपने खेत पर पहुंच गया। उस समय नाग और नागिन क्रीड़ा करने में मशगूल थे। वह किसान को नहीं देख पाई। किसान भी अपने खेत में काम किया और घर चला आया। वह बहुत खुश था कि आज बहुत दिन बाद उसे खेत में काम करने को मिला था। अगले दिन वह फिर खेत में गया और उसमें हल चलाकर बीज बो दिया। इसी तरह कुछ दिन बीत गए, पौधे भी तैयार हो गए। किसान अब प्रतिदिन खेत में जाने लगा, पौधे भी पक गए। एक दिन किसान जब खेत में फसल काटने के लिए गया तो नागिन उसके पास आकर बोली, तुमने मेरा कहा नहीं माना और खेत में बीज बो दिए। ऐसा करके तुमने अच्छा नहीं किया। और वह अपना दिया हुआ पत्थर वापस ले लिया। एक दिन किसान का बेटा खेत में फसल काटने आया तो उसे नागिन ने डस लिया। किसान का बेटा चिल्ला भी नहीं पाया और दम तोड़ दिया। सांप झाड़ने वाले को बुलाया तो उसने बताया कि अब इसका बचना मुश्किल है। किसान और उसकी पत्नी रो पीट कर रह गए। अब किसान के पास ना तो खाने के लिए कुछ था और ना वह खेत पर जा रहा था। उसकी पत्नी ने कहा, अब क्या होगा, चलो हम लोग कहीं दूर चले जाते हैं। मित्रों, क्या किसान वहां से जा पाएगा? क्या वह फिर से फसल काटने जाएगा? कहानी में बने रहें। किसान ने अपने बाप दादा के घर को छोड़कर कहीं जाने को तैयार नहीं हुआ। उसने कहा, नहीं, हम यहां से कहीं नहीं जाएंगे, यहीं अपने खेत में ही काम करेंगे। हम भी तो देखते हैं उस नागिन की हिम्मत, वह हमें कितना नुकसान पहुंचाती है। मैंने तो उसका कुछ नहीं बिगाड़ा है, फिर भी वह हमें क्यों सता रही है। वह सुबह होते ही खेत पर पहुंच गया और अपना छूटा हुआ फसल काटने लगा। वह अपना फसल काट कर घर ले आया और किसी तरह अपना जीवन फिर से जीने लगा। एक दिन वह सुबह सुबह उठकर झाड़ू लगा रही थी, तभी उसे ऐसा लगा कि कोई चीज झाड़ू से टकराई। उसने झट से झाड़ू पटक कर वहां से चिल्लाते हुए भागी, सांप, सांप, बहुत बड़ा सांप है। उसकी आवाज को सुनकर आसपास के लोग भी इकट्ठा हो गए। कहाँ है सांप? सब लोग लाठी डंडा लेकर आए, लेकिन वहां कुछ भी नहीं मिला। सब लोग कहने लगे, बेटा के जाने से इन्हें सदमा लग गया है, इनके दिमाग में सांप का खौफ बैठ गया है। सभी लोग चले जाते हैं, लेकिन वह बेचारी डरी सहमी सी खड़ी की खड़ी रह जाती है।
जब किसान उसे कहता है, कुछ नहीं है, जाओ अपना काम करो, वह अपने काम में लग जाती है। वह सोचती है, कितना चैन से हमारा जीवन कट रहा था, गरीबी में भी हम खुश थे, कहाँ से आफत आ गई। एक दिन किसान का छोटा बेटा धीरज कहीं जा रहा था। रास्ते में उसे एक बूढ़ी औरत मिली। चार और सुनसान, कहीं कोई नहीं था। अचानक यह बुढ़िया कहाँ से टपक गई। वह मन में विचार कर ही रहा था कि वह आकर उससे बोली, बेटा, मेरा घर उस गांव में है, क्या तुम मुझे वहां तक छोड़ दोगे? वह लड़का सोच में पड़ गया। उसे ऐसा लगा कि कोई कह रहा है, नहीं तुम नहीं जाओ, तुम कुछ बहाना बनाकर आगे बढ़ जाओ। उसे डर लगने लगा। वह सुना था कि इच्छाधारी नागिन तरह तरह के रूप बदलती है। कहीं यह वही नागिन तो नहीं जिसने मेरे भाई को डस लिया था और सांप काटने से ही उसके भाई की मृत्यु हो गई थी। वह डर के मारे कांपने लगा। वह कुछ बोल ही नहीं पा रहा था। उसे असमंजस में पड़ा देख बूढ़ी औरत बोली, बेटा तुम क्या सोच रहे हो? मेरा घर अधिक दूर नहीं है, वो देखो यहां से दिख रहा है, वही मेरा घर है। धीरज उधर देखता है कि थोड़ा घर देख ले, कहाँ दिख रहा है। उसके मुड़ते ही वह औरत पता नहीं कहाँ गायब हो गई। धीरज को बहुत आश्चर्य हुआ। वह तो पहले ही डरा हुआ था। वह जोर जोर से चिल्लाने लगा। उसकी चिल्लाने की आवाज सुनकर कुछ दूरी पर खेत में काम करने वाले लोग वहां इकट्ठा हो गए और धीरज से पूछने लगे, क्या हुआ बेटा, तुम चिल्ला क्यों रहे हो? धीरज अपनी जान पहचान के एक व्यक्ति को देखकर उनके पास जाकर बोला, मंगरू चाचा, मुझे बहुत डर लग रहा है। इसके बाद सारी घटना उन्हें सुना देता है। मंगरू चाचा, कोई बात नहीं, घबराओ मत, कुछ नहीं होगा, चलो घर चलते हैं। धीरज मंगरू चाचा के साथ घर की ओर चल देता है। सब लोग आपस में बातें करते हैं, पता नहीं इसके घर पर किसका छाया पड़ गया है। बड़ा भाई सांप के काटने से चला गया और अब यह एक बचा है तो पता नहीं क्या हो रहा है। एक बूढ़े व्यक्ति ने कहा, हमको तो लगता है कि वह औरत जब बूढ़ी का वेश बनाकर आई थी, वह भी कोई इच्छाधारी नागिन ही है जो इसे दूसरे रूप में दिखाई देती है। पता नहीं इसके पिता को कोई तांत्रिक से दिखा देना चाहिए। ऐसा क्यों हो रहा है? कहीं ऐसा ना हो धीरज को भी वह नागिन एक व्यक्ति, नहीं भाई ऐसा मत बोलो, भगवान ना करे ऐसा हो। गांव का एक अच्छा इंसान है, बेचारा कभी किसी की बुराई नहीं किया है, सबका भला ही करता है। पता नहीं नागिन का उससे क्या दुश्मनी है। अरे भाई, पिछले जन्म का भी तो बदला नागिन लेती है। हो सकता है किसान नागिन का कोई नुकसान किया हो। छोड़ो, इन सब बातों से हमारा क्या लेना देना। धीरज मंगरू चाचा के साथ घर पहुंचता है तो उसके पिता ने कहा, क्या हुआ धीरज, तुम इतने डरे हुए क्यों लग रहे हो? मंगरू चाचा उसे सारी बात बताते हैं। यह सुनकर वह सोच में पड़ जाता है, अब मैं क्या करूं, कहीं ऐसा ना हो। वह यह सोचकर चिंता में डूब जाता है। मंगरू चाचा ने कहा, भाई तुम्हें किसी तांत्रिक से दिखलाना चाहिए ताकि उसका कोई हल निकल सके। मेरे जानने में एक तांत्रिक है जो इस समस्या का समाधान कर सकता है। कहो तो मैं उससे कहें। वह उस नागिन को पकड़कर कैद कर लेगा और कभी उसे छोड़ेगा नहीं, और जब वह कैद में रहेगी तो तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। किसान मंगरू चाचा के कहने पर वह तैयार हो जाता है और तांत्रिक के पास जाने का फैसला करता है। दूसरे दिन वह सुबह सुबह हाथ मुंह धोकर तैयार हो जाता है। तभी मंगरू चाचा भी आ जाते हैं और दोनों उस तांत्रिक के पास जाते हैं और उसके पास अपनी समस्या रखते हैं। मित्रों, क्या वह तांत्रिक किसान की समस्या का समाधान कर पाएगा? क्या नागिन उसके पकड़ में आएगी? जानने के लिए Dev Vaani चैनल के साथ बने रहें। सब्सक्राइब जरूर करें Dev Vaani चैनल को। चलिए आगे कथा बढ़ाते हैं। मंगरू चाचा और किसान जब तांत्रिक के पास पहुंचते हैं और अपनी सारी आप बीती सुनाते हैं। तांत्रिक उनकी समस्या को सुनकर बोला, यह इच्छाधारी नागिन है, लेकिन आप निश्चिंत रहिए, मैं उसका इंतजाम कर लूंगा। वह मुझसे बचकर कहाँ जाएगी? मैं उसे जल्द ही पकड़कर कैद कर दूंगा, लेकिन इसके लिए आपको भी कुछ करना होगा। आज किसान ने कहा, मुझे क्या करना होगा बताएं। तांत्रिक ने कहा, वह जिस स्थान पर आप लोगों को मिली थी उस स्थान पर मेरे साथ चलना होगा। किसान ने कहा, बाबा यह आप क्या कह रहे हैं? अगर मैं आपके साथ वहां गया तो वह समझ जाएगी कि मैं उसे यहां से भगाना चाहता हूं और वह मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगी। नहीं, ऐसा नहीं करेगी, मैं आपके साथ ही रहूंगा।
वह आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। तांत्रिक किसान के साथ खेत पर जाता है और अपना जादू भरा बीन बजाता है, लेकिन नागिन उस समय वहां मौजूद नहीं रहती। वह कहीं दूसरी जगह होती है जहां उसे बीन की आवाज सुनाई नहीं देती। तांत्रिक बहुत देर तक प्रयास करने के बाद वहां से चला जाता है। किसान वहीं खेत के मेड़ पर बैठ जाता है। तभी वहां एक जमींदार आते हैं जिनका नाम गिरधारी सिंह है। वे किसान को उदास देखकर उसका कारण पूछने लगे, क्या बात है, आप इतना उदास क्यों हैं? किसान ने कहा कि कुछ दिनों से मैं बहुत परेशान हूं। वह अपनी सारी कहानी गिरधारी सिंह को सुनाता है। वे कहते हैं, आप चिंता ना करें, मैं इस जमीन को आपसे खरीद लूंगा। आपको दूसरे जगह जमीन देता हूं, आप उसमें खेती करके अपना जीवन अच्छे से जी सकते हैं। किसान उस जमीन को छोड़कर चला जाता है और जमींदार का दिया हुआ जमीन पर खेती करने लगता है। सारी बात बीती हो गई थी। जमींदार उस जमीन को ऐसे ही छोड़ दिया। एक दिन गिरधारी सिंह के घर में एक सांप निकला। यह देखकर सब लोग डर गए। कुछ लोग आए और सांप को मारने की कोशिश करने लगे, लेकिन सांप पकड़ने में नहीं आया। पता नहीं वह कहाँ गायब हो गया। सब लोग चले गए कि पवन है, आते जाते रहता है। वह भी कभी नहीं चाहता कि किसी आदमी से भेंट हो। कुछ दिन बाद ही गिरधारी सिंह के बड़े भाई को सांप काटने से मृत्यु हो गई। अब तो सारे घर में शोक की लहर छा गई। सारे लोग कहने लगे, आपको उस किसान से जमीन लेने की क्या जरूरत थी, ये सब इसी का परिणाम है। नहीं भाई, होने को कौन टाल सकता है, यही लिखा था सो हो गया। गिरधारी सिंह को कोई संतान नहीं थी। कुछ दिन बाद उन्हें एक पुत्री हुई। सब लोग कहने लगे, चलो कोई बात नहीं, पुत्री ही हुई ना तो पुत्र भी होगा। एक दिन की बात है, गिरधारी सिंह की पत्नी गीता अपने बेटे को सुलाकर अपने काम में लगी थी। उनकी जेठानी भी वहीं बच्ची के पास बैठी थी। थोड़ी देर के लिए वह कहीं गई थी। आती है तो यह देखकर स्तब्ध रह जाती है। क्या हुआ? जो देखकर वह आश्चर्यचकित रह जाती है। जब गीता की जेठानी आती है तो देखती है कि वहां एक सांप फन निकाले बैठा है। यह देखकर वह जोर से चिल्लाई, सांप सांप, यहां बच्ची के पास सांप है। गीता दौड़ी हुई आती है।
कहाँ है मेरी बच्ची, कहाँ है सांप? और भी लोग वहां एकत्र हो जाते हैं। सीमा, अभी यहीं तो था, सांप भाग गया। गीता जी बच्ची को गोद में उठा लेती हैं और उसे प्यार करते हुए कहती हैं, मैं तो डर ही गई थी, मेरी बच्ची। उनकी आंखों से खुशी के आंसू बहने लगते हैं। ईश्वर का लाख लाख शुक्रिया जो मेरी बच्ची मुझे सही सलामत मिल गई। अब मैं तुम्हें कभी भी अकेले नहीं छोड़कर जाऊंगी। सभी लोग वहां से चले जाते हैं। गीता जी की जेठानी की आंखों से आंसू निकल आए। गीता जी की जेठानी आंखों में आंसू लिए वहीं खड़ी की खड़ी रह जाती है। उसे तो जैसे सांप सूंघ गया हो। थोड़ी देर बाद जब उन्हें महसूस होता है कि यहाँ से सारे लोग जा चुके हैं, तब उन्हें एहसास होता है कि क्या हो गया। उनके मन में अनेक तरह के विचार आने लगते हैं। गिरीश जी को इसी तरह सांप ने डस लिया था और देखते ही देखते वह हमें अकेले छोड़कर चले गए थे। लगता है यहाँ कोई सांप नहीं था, यह मेरा भ्रम था। वह भी वहां से चली जाती है। धीरे धीरे वह लड़की बड़ी हो जाती है। वह बहुत ही दयालु और नेक लड़की थी। सभी जीवों पर दया करती थी, क्योंकि उसे गुरु का आशीर्वाद प्राप्त था। उसे गुरुजी पढ़ाने आते थे। वे उसे हमेशा यह शिक्षा देते थे कि सभी जीवों पर दया करना चाहिए। यह बात उनके मन में बैठ गई। एक दिन वह अपने घर के आगे बने पार्क में खेल रही थी, तभी एक सांप उसे दिखाई दिया। वह अपनी माँ से बोली, माँ, मैं इसे पालना चाहती हूँ, कितना सुंदर है यह। सब इसे देखकर क्यों डरते हैं, इससे प्यार क्यों नहीं करते हैं? मैं इससे बहुत प्यार करती हूँ और इसे पालना चाहती हूँ। मित्रों, Dev Vaani चैनल के साथ बने रहें और आगे क्या हुआ कथा को गौर से सुनिएगा।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।